प्रेमी आसिक आवारा आपने सुना होगा फूल और कांटे का एक सौंग तो आज हम बात करते हैं उस प्रेमी के बारे में उस आवारा के बारे में उस लवर के बारे में आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने का प्रयास करूंगा ऐसे इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट्स वक्याब वर्ड्स जो अक्सर बिविन इग्जामिनिशन में पूछे जाते हैं और अगर आपको वर्ड्स को ना एज इंट्रेस्टिंग वे से नहीं समझते हैं नह व्रड्स तो अधिक दिन ओर कर पाएंगे आधर नहीं रख पाएंगे तो आज चलिए हम बात करते हैं लवर की बबात करते है हां के बी केærफुल मैं नहीं बात करता हूँ किसी गल्व के लवर के बारे में मैं बात कर रहा हूँ लव और ठिंक्स जिस से आपको लव है मिंस you are the lover आप true lover है ओके चलिए मैं बात करता हूं क्या आप lover है किताबों का books का पुस्तकों का आप क्या lover है अगर आप पुस्तकों का lover है अगर आप किताबों का lover है रियल में lover है आप book अधिक से अधिक पढ़ना पशंद करते हैं आपके book के साथ गजब का एक बहुत अच्छा relationship है तो आप क्या कहलाते हैं बिब्लियो फाइल जो लबर ऑफ बुक्स हो किताबों का कीड़ा हो किताबों को पसंद करने वाला किताबों को अपने पास रखता हो वो कहलाते हैं बिब्लियो फाइल तो क्या आप बिब्लियो फाइल हैं आप बिब्लियो फाइल बने और आप कोई भी लाइब्रेरी जॉइन कीजिए इसका मतलब आप बीब्लियोफाइल है नेक्स्ट नमर्ट वर्ड लवर हैं आपकी सिच के चिल्डरन के बच्चे से आपको बहुत ज्यादा फ्रेंट्शिप है बच्चे के बीच में आपको रहना पसंद है राइट जैसे कि पंडि जोहरल और फाइल मिन्स लवर अगर आप किसी के लवर हैं तो आप मिन्स फाइल है तो चिल्डरन के अगर लवर हैं तो आप कहलाएंगे पैडो फाइल ओके चलिए तिस्रा वट क्यों चलते हैं आप लवर बनना है आपको एनिमल्स के पड़ती और हम सभी को एज ए हुमन बिंग पी मस्स भी लवर ओफ एनिमल्स सो काइंड जंदस्स 按 sit我要 इसका मतलब है आपको जनावरों से प्यार है आप जनावरों के आसिख हैं आप जनलों के प्रेमी हैं आप जनवरों के पागल हैं एट-बिंज आप जूफाइल है उभाइल ठीक सुना आपने लवर ओफ एनिमल्स से आपको बहुत ज्यादा पसंद है आपके यहां कितने स्टॉरिस का बिल्डिंग हो दो तीन चार पांच दस्तल्ला हो फिर भी आप अपने मकान के सबसे उपर में पेड़ पोधे को लगाई हुए है इट मिन्स आपको पेड़ पोधे से बहुत ज्यादा प्यार है आप लग जाओ ग्यान अधिक फरी रखना ही चाहिए आपको भी खांसर का ज्यान रखना चाहिए खांसर की तरह घ्यानीच चाहिए तो इट मिन्स आपको नौलिश्ट से आपको बहुत प्यारफ है प्रेमी है असी और ज्विद मिन्स आपको प्यध पγα Iowa को पाने के लिए आप जहां बिब्लियो का मतलब books भी होता है बुक्स से जो जादा knowledge रखते हैं लोग बुक्स से जो related knowledge है बिब्लियो तो बिब्लियो logist ध्यान रखेंगे बिब्लियो फाइल हो गए आपका अलग word separate word जो होता lover of books और बिब्लियो logist लग गया है इसका मतलब अध्यान खूब किया गया है बुक को तो ओं हो जाएगा बिब्लियो logist ओके अब मैं बात करता हूं next word का lover of words सब्दों के प्रेमी सब्दों का बनाना सब्दों को जोड़ना एक सब्द से नए सब्द को create करना सब्दों के परती words के परती बहुत ज़्यादा इंट्रेस्ट रखना काम करना कैसे बना है इसका ड्रेविशन के सा हुआ इस सारी जानकारी रखना आप इट मिंस आप प्योर philologist है philologist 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 it means lover of words lover of words को philologist कहते हैं लवर ओफ मीट आईए लवर ओफ मीट बहुत से लोग मीट के प्रेमी होते हैं मीट का असिक होता है मीट का दिवाना होता है बहुत खा जाता है बहुत पसंद करता है हर दिन पसंद करता है उससे हम क्या कहेंगे जो लवर ओफ मीट हो उससे हम कार्नी भोर क्या कहते हैं कार्न इसी प्रकार से इसके ज़स अप्वोजित लवर आफ वेजिटेबल को आप जानते हैं लवर भीजटेबल मिन्स भैजी टैरिएं तो लवर आफ मीड को कहेंगे हम कारणी भोर कारणी भोर लवर ओफ वार जो जिसको बहुत पसंद फर्स्ट वर्ड वर और आने वाले टाइम म ऐसी सरकार ऐसा तंत्र जिसे वार से बहुत प्यार हो वार चाहता है वार के उसका प्रोपेगंडा है वार के माध्यम से वह चाहता है हम अपने आपको पावर्फिल बनाई रखें ठीक है पावर में बने रहें तो उसे वार से बहुत पसंद है जुद्ध ही उसको पसंद है ज जुद्ध के साथ तो ऐसी स्थिति में वो कहलाएगा वार मोंगर वार मोंगर वार मोंगर मीन्स ओके लवर ओफ वार ठीक है नेक्स इसके जस अपोजिट गांधी जी की में बात करता हूं हमारे राश्पीता लवर ओफ पीस उनको सांती के प्रेमी थे वो हर चीजों में सांत सांती ढूंड़ना चाहते थे कभी वह कभी वार मोंगर को पसंद नहीं करते थे वह कभी भी लवर ओफ वार को पसंद नहीं करते थे वार मोंगर से हेट करते थे उसे पीस बहुत पसंद था उसे सांती बहुत पसंद था वह सांती के प्रेमी थे सांती के प्रतीक थे तो इ इस्टे हम